Hey guys, this is Aakash Kumar back again with the new another blog So guys, आप लोग देख सकते हैं कि आज का जो ब्लॉग है क्या होने वाला है कोई outdoor ब्लॉग नहीं है, आप लोग ने title में देख लिया है मैंने कल एक phone purchase किया था Just उसका review देने वाला हूँ, अपना opinion बताऊँगा इस price range में क्या ये phone अच्छा है आप लोगों को purchase करना चाहिए या नहीं करना चाहिए और मैंने कल से इसको use किया है तो क्या मुझे इसमें अच्छा लगा, क्या इसमें कमिया है सारा कुछ आप लोगों को इस वीडियो में पता लगने वाला है सो प्लीज लाश तक इस वीडियो में बने रही और अगर पहली वार चैनल पर विजिट करें तो आर सब्सक्राइब करके bell notification को on जरूर कर लीजिए सो गाइज अगर इस phone की बात करें तो ये phone है Redmi का Note 8 और यहाँ पर होता क्या है कि वीडियो on नहीं कर पाते है तब तक एक Royal Enfield निकल जाती है सो आप लोगों को हो सकता है कि वीडियो में थोड़ा इस्टर्वेंस हो राज प्लीज या डोंट माइंड ये जो phone है वो है Moonlight White Color में बहुत ही premium color है बहुत ही ज़ादा amazing feeling आती है हाथ में पकड़ने के बाद में और आप लोगों side light में ना दिख रहा हो तो देखिए ये color जो है बहुत ही ज़ादा amazing है quad core camera है पीछे gorilla glass 5 की protection है और quad core camera में आपको 4 lens मिलते हैं 48 megapixel का दूतरा 8 megapixel का तीसरा 2 megapixel का और 4 भी 2 megapixel का तो आप लोगों को pictures में कोई compromise देखने को नहीं मिलेगा काफी अच्छी quality आप लोगों को photos की देखने को मिलने वाली है और इसमें side में आप लोगो chrome की finish मिलेगी जो की बहुत ही जादा enhance कर देती है इसके look को बहुत ही जादा premium लगने लगता है और अगर screen की बात की जाए तो आप लोगों को बहुत ही कम bezels देखने को मिलते हैं आप लोग देख सकते हैं कि side में हलके से bezels आ रहे हैं बाकी screen ratio बहुत ही गजब का है आपको बहुत ही अच्छा feeling आने वाली जब आप इस phone को अपने हाथ मिलोगे बाकी उपर आपको water drop notch मिलता है जिसमें कि आपको 13 Megapixel का front camera आपको मिलता है और सबसे बड़ी चीज आपको बता दूँ कि type C port 10,000 रुपए के phone में type C port मिलने वाला है 18W का fast charger in the box मिलता है हवा बहुत ज़्यादा तेज चल रही है fast charger जो है in the box मिलने वाला है जो कि आपके phone को quickly charge करता है बहुत ही अच्छा experience होने वाला है आप लोगों का charging का उसके बाद अगर बात की जाए प्रोसेसर की तो snap dragon का 665 प्रोसेसर जो की बहुत ही अच्छा है इस price range में 10,000 में आप लोग बहुत ज़्यादा expectation नहीं रख सकते हैं किसी भी brand से और मैं Redmi पहले यूज कर चुका हूँ दो साल से मैं Redmi यूज कर रहा था दूसरा phone अभी भी वो यूज कर रहा हूँ और दो साल में मुझे कभी भी service center पर जाने की जरूरत नहीं पड़ी इसलिए मैं Redmi पर भरोसा जो है वो करता हूँ और ये phone मैंने खुद के यूज के लिए नहीं मंगा है मैं family मैं यूज के लिए इस phone को देने वाला हूँ बहुत ही अच्छा phone है यार 10,000 की range में आपको इस से better phone मुझे नहीं लगता कोई मिलने वाला है और अगर selfie camera की बात की जाए तो average selfie है बहुत जादा अच्छी नहीं बोल सकते बहुत जादा खराब नहीं बोल सकते अगर 10,000 के phone में major highlight जो चीज़ें होती है जिसकी जरुरत actual में होती है हम लोगों को वो अगर आपको बता दूँ को तो ये phone बहुत ही जादा अच्छा होने वाला है हम लोगो की जरुरत होती है तो आपको 4 camera मिलने वाले है 48 megapixel में photo अच्छी आती है कोई इतनी खराब photo नहीं आती है front camera में 13 megapixel में average selfie आती है बहुत जादा खराब नहीं आती है बहुत जादा premium नहीं आती है उसके बाद में type C port मिलता है quickly charge होता है इंडा box मिलता है अगर आप लोग मार्केट से खरीदेंगे तो 500 से 600 रुपए का adapter ही आता है पूरा charger अगर लोगे तो 7 से 800 रुपए का आता है fast charger original की बात कर रहा हूं है उसके बाद में इसमें snap dragon मिलता है अगर आप PUBG बगरा खेलते हैं आपको कोई दिक्कत होने वाली नहीं है उसके बाद में आप लोगों को चार जीबी 64 जीबी जो है इस्टोरेज मिलती है चार जीबी रेम 64 जीबी का इस्टोरेज और क्या चाहिए यार दस हजार में मुझे तो ये फोन overall बहुत जाद अच्छा लगा अगर इसे look wise अगर मैं 10 out of देना चाहूं तो 10 मैं से 10 mark मैं इसको दूँगा क्योंकि इसका जो look है वो सबसे ज़्यादा premium मुझे लगा fingerprint sensor है face unlock है बाकी और भी अगर आपको देखना अगर मैं कुछ miss करना हूँ feature बताने में तो आप लोग नीचा description में जाईए link पर click करिए वहाँ पर सारा कुछ आपको मिल जाएगा और अगर आपको purchase करना है तो इस link से purchase भी कर सकते हैं 10,000 में मुझे ये phone बहुत अच्छा लगा बाकी आप लोग आप लोग अपना खुद का opinion आप लोग देखिए अगर आपको ये phone अच्छा लगता तो आप लोग purchase कर सकते हैं बाकी अपनी राय हमें comment box में ज़रूर बताईए मिल देख next वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद जैहें